जैसा कि आप बखू भी जानते होंगे अलग-अलग प्रभीदों के पकने का समय एक समान नहीं रहता इसलिए फसल की कटाई करने से पहले भुट्टे की पूरी जाज परताल करनी चाहिए रभी मौसम में लगाए गए मक्का में मोचा निकलने के 50 से 55 दिनों बाद जब भुट्टे परिपक हो जाए तब मक्के की तुड़ाई करनी चाहिए उसके बाद भुट्टों को धूप में सुखा कर मक्का दौनी यंत्र की सहायता से दाने को अलग कर ले रभी मक्का की ओसत उपज तक्रीबन 60 से 65 कुइंटल दाना प्रती हेक्टेर होता है तोड़े गए भुट्टे की सुरक्षित भंडारन के लिए दानों को अच्छी तरह सुखा कर पॉलिथीन तहवाले बोरों में भंडारित करनी चाहिए ध्यान रहे कि भंडारन के समय नमी की मात्रा 12 प्रतिशत होनी चाहिए तो किसान भाईयों यू तो मक्का की खेती आप खरीफ, रभी और गर्मा तीनों सीजन में कर सकते हैं लेकिन रभी मौसम में मक्के की खेती आपके लिए बहुत ही फायदे मंद हो सकती है